Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। Hakeem sahib ने Ramzan का उपवास रखा है और उन्हें हिचकियां लग गई है। वो पानी तो पी नहीं सकते, तो हिच हिच हिचकियों वाले Hakeem sahib क्या करेंगे? क्या उनके मरीज अपने प्यारे हकीम की मदद कर पाएंगे? सुनते हैं कहानी हकीम की हिचकियां। हम्म, original story Hakeem's Hiccups by Pratham Books, written by यानी कि कहानी लिखी है Sadaf Siddique. चित्रांकन Studio Babakiki. हिंदी में अनुवाद Smiti Gandhi. कहानी सुना रही है Asawari Doshi. सब्जी बाजार की तंग गलियों में सूखते अचार की पंक्तियों के मध्य में मिट्टी के बर्तनों में चूर्ण और दवाइयां बनाने में मस्त Hakeem sahib दिन भर मरीजों को देखने में थे व्यस्त। शाम तक हकीम के होठ सूख रहे थे, पेट में जोर जोर से धमाके उठ रहे थे। पानी का एक गिलास दिव्य होता, मगर उसका उपवास था और अभी समय नहीं हुआ था। सोडा वाला के धकधक करते दिल की धड़कन जो सुनी तो हकीम ने पाया उसकी नब्ज की गति थी दुगनी। जैसे ही Hakeem sahib ने सफेद मिर्च के नुस्खे की तरफ हाथ बढ़ाया, एक बड़ा सा बुलबुला उनके गले की ओर दौड़ा चला आया। हिट हिट हिट, उई माँ उई माँ, रोकू अपनी सांस, खींचू अपना कान। हिच हिच, उनकी हिचकियां आई और चली गई। ऐसी परेशानी तो पहले कभी नहीं हुई थी। मच्छी वाली की हल्की पीली आंख की जांच कर Hakeem sahib ने लिखा राई का नुस्खा पर्ची पर। हिच हिच, उई माँ उई माँ, रोको अपनी सांस, खींचो अपना कान। मिठाई वाला अपने सीने का मस्सा दिखाने चला आया। हकीम ने कहा, हल्दी के लेप से जल्दी ठीक हो जाएगा। हिच हिच, उई माँ उई माँ, रोको अपनी सांस, खींचो अपना कान।
कड़क, चटाक, चटक। शांति रखो भाई। Hakeem sahib ने सब्जी वाले के हाथ की हड्डी है बिठाई। हित, हित, उई माँ उई माँ। रोको अपनी सांस, खींचो अपना कान। नन्हा मुन्ना रोता हुआ आया। पेट में बहुत दर्द है, वो कराया। अजवाई और सौंफ में तुम्हारे लिए लाया, केक नहीं खाना, उसको समझाया। हिच हिच, उई माँ उई माँ। रोको अपनी सांस, खींचो अपना कान। हिच हिच हिचकियां लेते हकीम ने दुकान को ताला लगाया। जाने के लिए मुड़ा तो हैरान हकीम ने मरीजों को रास्ते में खड़ा पाया। सबके हाथों में थी खाने की रंग बिरंगी थाली। मेरा सदियों पुराना उपाय अचूक है, हर किसी ने कसम खा ली। मच्छी वाली ने पकाया भूनी हुई मछली का मसालेदार भात। सोडे वाले ने बनाया खास नींबू पानी फिज और अनार के साथ। मिठाई वाला ले आया टोकरी भर के रोट, कुरकुरे मीठे गले की खराश सके जो रोक। सब्जी वाला लाया करेले, एक किलोग्राम तोल के, कड़वे और कसैले, जो हलक के नीचे धक्का दे। किसका उपाय बेहतरीन है, सब में बहस छिड़ गई। बाहर से कूदा एक भूत, सबकी सिट्टी पिट्टी गुम हो गई। मच्छी वाली चिल्लाई, सोडा वाला डर के मारे उछला। हिच हिच, हकीम ने जोर से साफ उगला। Hakeem sahib ने भूत की सफेद चादर खींची। सरपट भागा मुन्ना, आंखें अपनी भींची। क्यों, अरे क्यों ऐसी शैतानी क्यों है भाती? अम्मा कहती है डर से हिचकियां दूर हो जाती। लेकिन रुकिए, Hakeem sahib कहाँ गायब हो गए? अभी अभी तो यही थे, अब कहाँ खो गए? सबने खुले दरवाजे के अंदर झांका। Hakeem sahib का परिवार पालथी मार फर्श पर बैठा था वहां।
दिल पर हाथ रख बोले वो, धन्यवाद दोस्तों दयालु भाव के लिए। अब मैं चाहूँगा आप सब भी हमारे साथ खाए पिए। उनका एक ही संकेत काफ़ी था बस, थालियाँ नीचे रख पालथी मार बैठ गए सब। बेगम, फरिया और रहीम प्याले और थालियाँ ले आए और सारे परिवार ने सबको कुछ खजूर थमाए। जैसे ही अजान पूरब से निकली, सबने दावत से अपनी थाली भर ली। अब हिच हिच हिचकिया नहीं मार रहे थे हकीम। मगर रुकिए, ऐसा क्यों लगता है कि खाया है उन्होंने नीम? अरे नहीं, लगता है गले में छोटा बुलबुला गया है फंस और तेज़ी से दौड़ता हुआ मुँह तक पहुँचने वाला है बस। सांस रोके सब कर रहे थे इंतज़ार, जैसे Hakeem sahib ने मारी एक बड़ी सी डकार। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। और मिलते हैं Books That Speak में YouTube पर और बहुत सारे पॉडकास्टिंग चैनल्स पर नई कहानियों के साथ। शुक्रिया, बाय बाय।